अगर आपके यहाँ hikvision ब्रांड का CCTV camera पहले से इंस्टॉल किया हुआ है और आप उस कैमरे को अपने मोबाइल पे भी एक्सेस करना चाहते हैं, चाहे आप उस कैमरे को लाइव देखना चाहते हैं या पुराना रिकॉर्डिंग चेक करना चाहते हैं, आप अपने मोबाइल से ही अपने सीसीटीवी कैमरे को कंट्रोल कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि आप अपने hikvision ब्रांड के DVR को कैसे ऑनलाइन करेंगे और आप अपने मोबाइल पे कैसे एक्सेस कर सकेंगे। नमस्कार, मैं रवि, स्वागत है आपका हमारे चैनल New Computer Link में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
तो ये मेरा hikvision ब्रांड का CCTV camera लगा हुआ है। इस कैमरे को अपने मोबाइल पे एक्सेस करने के लिए सबसे पहले हमें इस DVR को ऑनलाइन करना होगा इंटरनेट के थ्रू। तो उसके लिए आप यहाँ सेटिंग में क्लिक करें, यहाँ नेटवर्क में क्लिक करें, यहाँ प्लेटफॉर्म एक्सेस में क्लिक करें। यहाँ आपको कनेक्शन स्टेटस ऑफलाइन शो कर रहा होगा। तो सबसे पहले हमें अपने DVR में इंटरनेट का कनेक्शन देना होगा। आपके घर पे, ऑफिस पे, जहाँ पे भी कैमरा लगा हुआ है वहाँ पे इंटरनेट का कनेक्शन होना चाहिए। जैसे मेरे यहाँ इंटरनेट का कनेक्शन लगा हुआ है तो राउटर से सीधा ये कैट सिक्स केबल आया है। इस केबल को मैं अपने DVR में लगा करके इसे ऑनलाइन कर सकता हूँ। तो इस तरीके से आप इथरनेट केबल लगा करके अपने DVR को इंटरनेट का कनेक्शन दे सकते हैं। केबल लगाने के बाद आपको अपने DVR के सेटिंग्स में आ जाना है। यहाँ पे आपको DHCP का एक ऑप्शन मिलेगा, इसे ऑन कर लेना है। इसे ऑन करते ही आपके इंटरनेट का जो भी आईपी एड्रेस होगा ये DVR ऑटोमेटिक डिटेक्ट करके उसे रीड कर लेगा। अब आपको प्लेटफॉर्म एक्सेस में आना है। यहाँ से आपको इनेबल में क्लिक करना है। यहाँ टिक कर ले, ओके में क्लिक करें। यहाँ से आपको कोई भी वेरिफिकेशन कोड सेट कर देना है। जैसे मैं सिंपली one two three four five six seven eight nine set कर देता हूँ। अब हम अपने मोबाइल पे आ जाते हैं। यहाँ आप अपने मोबाइल का प्ले स्टोर ओपन कर लें। यहाँ आप टाइप करें hikvision। यहाँ से hik connect एक ऐप आता है, इसे आप अपने मोबाइल पे इंस्टॉल कर लें। यहाँ से आप इसे ओपन कर लें। यहाँ अलाउ में क्लिक करें, स्टार्ट नाउ में क्लिक करें, एग्री करें, ओके करें। अगर आप फर्स्ट टाइम अपने मोबाइल पे लॉगिन कर रहे हैं तो आपको रजिस्टर करना पड़ेगा। आपने पहले से hikvision में अकाउंट बना रखा है तो आप वो आईडी पासवर्ड डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ रजिस्टर में क्लिक करता हूँ। यहाँ से आप इंडिया सेलेक्ट कर लें। यहाँ आप जिस ईमेल आईडी से अकाउंट बनाना चाहते हैं वो ईमेल आईडी यहाँ टाइप करें और जो भी पासवर्ड सेट करना चाहते हैं वो पासवर्ड रख सकते हैं। यहाँ गेट सिक्योरिटी कोड में क्लिक करें। यहाँ आप इस कोड को एंटर कर दें। अब आपके ईमेल आईडी पे एक वेरिफिकेशन कोड आया होगा, उस कोड को आप यहाँ एंटर कर दें। फिनिश में क्लिक करें। तो हमारा अकाउंट बन के तैयार है। अब हम इसमें अपने DVR को ऐड कर लेते हैं। ऐड डिवाइस में क्लिक करें। हम अपने कैमरे को तीन तरीके से ऐड कर सकते हैं। पहला क्यूआर कोड स्कैन करके, दूसरा है मैनुअली आप सीरियल नंबर डाल के ऐड कर सकते हैं, तीसरा अगर आपके नेटवर्क में कैमरा है तो आप नेटवर्क से भी डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं अपने कैमरे को। तो मैं पहला ऑप्शन स्कैन क्यूआर कोड में क्लिक करता हूँ।
तो ये हमारा क्यूआर कोड ओपन किया हुआ था, जहाँ पे मैंने बताया था वेरिफिकेशन कोड इंटर करना है। तो ये ऐप ऑटोमेटिकली स्कैन करके सीरियल नंबर डिटेक्ट कर लेगा। यहाँ ऐड में क्लिक करें, नेक्स्ट करें, सेव में क्लिक करें, आस्क मी लेटर कर दे। तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारा CCTV camera हमारे मोबाइल पे लाइव आ चुका है। अब मैं इसे क्लोज करके फिर से एक बार ओपन करके दिखा देता हूँ। तो इस तरीके से आप अपने हिकविजन ब्रांड के DVR को ऑनलाइन करके अपने मोबाइल पे एक्सेस कर सकते हैं।
उम्मीद करता हूँ आज का ये इन्फॉर्मेशनल वीडियो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहा होगा। इसी तरह के इन्फॉर्मेशनल वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ना भूलें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना भी ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नई टॉपिक के साथ।